हेलो फ्रेंड्स, आप सबों का स्वागत है ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में 68वीं bpsc के लिए Chemistry को देखने वाले हैं। ध्यान रखें, ghatna chakra 2023 का आज यह आप क्लास देख रहे हो। इसमें टोटल 109 एमसीक्यूज दिया हुआ है, जो कि 38वीं से लेकर के 67वीं bpsc तक में जो भी सवाल पूछा गया है सारे सवाल को इस क्लास में इंक्लूड किया गया है। तो आइए बिना टाइम बर्बाद किए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व नहीं है? गैस एक तत्व नहीं है। ऑप्शन नंबर आपका जो है सी हो जाएगा सही जवाब। इसके अलावे धातु, उपधातु और जो अधातु है, आइए इसके बारे में समझते हैं। सवाल आप देखते चलिएगा कब कब पूछा गया था। देखिए, आवर्त सारणी में तत्वों को तीन प्रमुख भागों, जिसमें कि धातु, अधातु और उपधातु में रखा गया है। जैसे में देखिए, hydrogen, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, phosphorus, sulphur, chlorine हो गया, सेलेनियम है, ब्रोमीन है, आयोडीन है तथा सभी अक्रिय गैसों को अधातुओं की श्रेणी में रखा गया है, इसे याद रखिएगा। नंबर सेकेंड है, आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शन नंबर सी बताइएगा। आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक पूछेगा तो लेवोजियर को कहा जाता है। समझिए, 2019 का यह सवाल है, कह रहे हैं ना, एंटोनी लेवोजियर को आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक कहा जाता है। नंबर थर्ड है, एक तत्व में इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की संख्या 18 और 20 है, इस तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी होगी? यह सवाल ना काफ़ी बार bpsc में पूछा गया है। तो आपको पता है कि यहाँ पे सी हो जाएगा 38, कैसे, तो यहाँ पे समझ लीजिएगा। किसी तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्याओं का योग उस परमाणु की द्रव्यमान संख्या कहलाती है। उल्लेखनीय है, मतलब ध्यान रखें, परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होती है, जिसके कारण परमाणु विद्युत क्या होता है, उदासीन होता है। प्रश्न के हिसाब से क्या क्या द्रव्यमान संख्या निकालना है ना, प्रोटॉन की संख्या और न्यूट्रॉन की संख्या को बस जोड़ दीजिएगा, जो जोड़ने के बाद आता है वही आपका सही आंसर हो जाएगा। नंबर फोर है कि एक नाभिक की द्रव्यमान संख्या, 2022 का यह सवाल है, ए हो जाएगा न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्याओं का योग होती है, अभी आपने देख लिया था। प्लूटोनियम न्यूक्लाइड के नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या होती है, बी राइट आंसर हो जाएगा, 148 होती है। 66वीं bpsc का सवाल है। देखिए, द्रव्यमान संख्या दिया हुआ है, परमाणु क्रमांक दिया हुआ है, प्रोटॉन की संख्या, इसमें ना न्यूट्रॉन की संख्या निकालने कहा तो आपको द्रव्यमान संख्या में से प्रोटॉन की संख्या को माइनस करना था, आ जाएगा 148 राइट आंसर। एक तत्व के समस्थानिक अलग अलग होते हैं, ऑप्शन नंबर बी, द्रव्यमान संख्या में आपका सही जवाब हो जाएगा। एक तत्व के समस्थानिक अलग अलग होते हैं कब? तो द्रव्यमान संख्या आपको बताना है। परमाणु, देखिए समान परमाणु संख्या वाले तत्व समस्थानिक कहलाते हैं। पूछेगा समस्थानिक किसे कहते हैं? समान परमाणु संख्या वाले तत्व समस्थानिक कहलाते हैं, अर्थात जिस तत्व की परमाणु संख्या समान हो परंतु द्रव्यमान संख्या या परमाणु भार अलग-अलग होता है वे समस्थानिक कहलाते हैं, तथा समान परमाणु भार वाले तत्व समभारिक कहलाते हैं। फैराडे स्थिरांक इन सब में से क्या? ऑप्शन नंबर डी सार्वभौमिक स्थिरांक होता है, सही जवाब हो जाएगा। 2020 का सवाल है। फैराडे स्थिरांक एक सार्वभौमिक स्थिरांक है। यह नौ हजार नहीं छियानवे हजार हो जाएगा ना, छियानवे हजार चार सौ पचासी जूल पर मोल होता है, ध्यान रखिएगा। निम्न में से किसका पीएच मान सेवन है? 2018 का यह सवाल है। देखिए उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है। शुद्ध जल को उदासीन माना जाता है, अतः इसका भी मान सात हो जाएगा। वर्षा का पानी जल का शुद्ध रूप है। सात से अधिक पीएच मान का विलयन क्षारीय तथा सात से कम मान का विलयन क्या होता है? अम्लीय होता है। निम्नलिखित में से किस विलयन के पीएच मा पीएच का मान सात से अधिक हो जाएगा? आपको क्षारीय बताना है, बी सही जवाब। 2022 का यह सवाल है। पानी का पीएच मान है, देखिए 2019 में भी पूछा गया था एक सवाल। पानी का पीएच मान सात आपको बताना है, बी सही जवाब। एक घोल का पीएच तीन से छः बदलता है। H प्लस आयन की सांद्रता एक हजार गुना कम हो जाएगी। किस तरह से होगा यहाँ पे दिया हुआ है, चाहे तो क्लास को रोक करके आप देख लें, याद रखिएगा इसे। ब्रोमीन होती है, क्या होती है? तो ब्रोमीन होती है, ऑप्शन नंबर डी सही जवाब। ब्रोमीन लाल द्रव्य होती है। ब्रोमीन गहरा लाल रंग धारित तीक्ष्ण गंध वाला वाष्पशील द्रव है। ब्रोमीन का परमाणु क्रमांक 35 होता है और यह कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहता है। यह अज्वलनशील तथा जल में अल्प विलेय है। ब्रोमीन वर्ग सत्रह का सदस्य है, जिसे हैलोजन वर्ग के नाम से जानते हैं। सत्रह वाले को हैलोजन वर्ग के नाम से जानते हैं, ध्यान रखिएगा। वेल्डिंग में प्रयोग होने वाली गैस कौन सी है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑक्सीजन और एसिटिलीन का यूज किया जाता है वेल्डिंग में। वेल्डिंग एक प्रक्रिया है जिसमें एसिटिलीन और ऑक्सीजन अभिक्रिया द्वारा ताप के माध्यम से धातुओं को पिघलाकर जोड़ने अथवा ठीक करने का काम किया जाता है। ऑक्सीटोसिन वेल्डिंग सबसे अधिक प्रचलित विधि है।
गैल्वेनाइज्ड लोहे के पाइप पर परत होती है। ए राइट आंसर, जस्ते की परत होती है गैल्वेनाइज्ड लोहे के पाइप पर। लोहे एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उस पर जस्ते की पतली परत चढ़ाने की विधि को यशदलेपन कहा जाता है, जिसे आप गैल्वेनाइजेशन कहते हो। ये आपका सही जवाब हो जाएगा। कपड़े साफ करने में प्रयोग होने वाला डिटर्जेंट कौन सा है? सल्फोनेट। डी आपका सही जवाब। डिटर्जेंट डिटर्जेंट आर्द्रक अथवा आर्द्रकों के यौगिक होते हैं जो तनुकृत अवस्था में सफाई के गुण को प्रदर्शित करते हैं। वस्तुतः ऐसे पदार्थ एल्किल एल्किल बेंजीन सल्फोनेट्स होते हैं। डिटर्जेंट कठोर जल में भी क्या होते हैं? घुलनशील। वह तत्व जो मानव पसीने के माध्यम से उत्सर्जित होता है, 2017 में सवाल पूछा गया था। देखिए, पसीना मुख्य रूप से पानी से निर्मित होता है, परंतु इसमें खनिज, अम्ल और यूरिया होता है। पसीने के मुख्य रूप में sodium, potassium, calcium, magnesium, zinc, iron तत्व पाए जाते हैं, इसीलिए ऑप्शन नंबर ई यहाँ पे सही जवाब है, एक से अधिक। नीला थोथा रासायनिक रूप है किसका? कॉपर सल्फेट का। सी सही जवाब है। नीला थोथा का रासायनिक नाम कॉपर सल्फेट है। इसका सूत्र आप यहाँ पे देख लें, C U S O four into five H two O होता है। यह लवण निर्जलीकृत अवस्था में रंगहीन होता है, परंतु हाइड्रेटेड लवण नीले रंग का होता है। नीला थोथा जल में आसानी से घुल जाता है, परंतु मद्य यानी कि अल्कोहल में कह रहा है कि अघुलनशील होता है। निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु कौन सी है? ऑप्शन नंबर आपको डी ध्यान रखना है। सबसे भारी धातु पूछा तो क्या बताइएगा? प्लेटिनम सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पे कह रहे हैं अग्रलिखित प्रश्न में भारी का तात्पर्य घनत्व से है। भारी का मतलब घनत्व से है। उपयुक्त विकल्पों में से प्लेटिनम सर्वाधिक घनत्व गुणधर्म वाला धातु है, जिसका घनत्व दिया हुआ इतना घन सेमी होता है। चांदी का देख लीजिए इतना दिया हुआ है, पारा का याद कर लें, और सोने का अगर देगा तो इतना घनत्व होता है। चाहे तो स्क्रीनशॉट लेकर के आप रख लीजिए इसे। स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है। ऑप्शन यहाँ पर ई सही जवाब है। देखिए, दो या दो से अधिक धातुओं के समांगी मिश्रण को मिश्र धातु कहते हैं, जो धातु के गुणधर्मों को बेहतर बनाते हैं। लोहे के साथ कार्बन, निकल, क्रोमियम को निश्चित अनुपात में मिलाने पर हमें स्टेनलेस स्टील प्राप्त होता है, जो कठोर होता है तथा उसमें क्या होता है, जंग भी नहीं लगता है। इसीलिए ऑप्शन ई सही जवाब था। टूटी हुई हड्डियों की रक्षा के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का प्रयोग होता है। बताइए यह क्या है? ऑप्शन नंबर डी बताइएगा, यह क्या है? जिप्सम होता है।
जिप्सम यानी कि लवण, जिसका रासायनिक सूत्र C A S O four into two H two O होता है, इसको तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर गर्म करने पर यह जल में अणुओं का त्याग कर कैल्शियम सल्फेट अर्धहाइड्रेट बनाता है। इसे प्लास्टर ऑफ पेरिस के नाम से आप जानते हो। अब प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र बताइए क्या होता है, तो आपको यहाँ पे भी ध्यान रख लेना है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का ये फॉर्मूला है। एक हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन के दो परमाणु द्विबंध द्वारा जुड़े हो क्या कहलाता है? ऑप्शन बी सही जवाब, एल्कीन कहलाता है। वैसे कार्बन तथा हाइड्रोजन युक्त यौगिक हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। कह रहा है केवल कार्बन तथा हाइड्रोजन युक्त यौगिक हाइड्रोकार्बन कहलाता है। कार्बन कार्बन द्वि आबंध वाले असंतृप्त श्रृंखला को एल्कीन कहते हैं। एल्केन कार्बन कार्बन एकल आबंध युक्त संतृप्त विवृत श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन होते हैं। एल्काइन त्रिआबंध वाले असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है। परमाणुओं के मध्य में इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण से जो बंध बनते हैं उन्हें विद्युत संयोजक बंधक बंधन या फिर आयनिक बंधन कहा जाता है। सिरके का रासायनिक नाम क्या है? ऑप्शन नंबर सी, सिरके का रासायनिक नाम होता है एसिटिक अम्ल। सिरके का रासायनिक नाम एसिटिक अम्ल तथा रासायनिक सूत्र C H three C O O H होता है। सिरके का I U P A C name अगर पूछेगा तो इथेनाइक अम्ल कहिएगा, जिसमें कार्बोक्सिलिक अम्ल प्रकार्यात्मक रूप से समूह में होता है। निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल सिरके में उपस्थित है? ऑप्शन डी एसिटिक अम्ल सही जवाब है। कार की बैटरी में प्रयोग होने वाला अम्ल कौन सा है? ऑप्शन डी सल्फ्यूरिक अम्ल का यूज किया जाता है। कार की बैटरी में सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग होता है। यह बैटरी में वैद्युत अपघटय के रूप में प्रयोग किया जाता है, जिसका उद्देश्य रासायनिक अभिक्रियाओं के द्वारा विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करना होता है। सोडा वाटर की बोतल खोलने पर निकलने वाली गैस कौन सी होती है? आपको पता है सोडा वाटर जब आप खोलेंगे तो ऑप्शन नंबर ए सही था। देखिए समझ लीजिए, पहले सोडा वाटर की बोतल खोलने पर निकलने वाली gas carbon dioxide C O two होती है, जो उच्च दाब पर सोडा बोतल में अंतःक्षेपित की जाती है। खनिज यानी कि मिनरल क्या होता है? देखिए भूगर्भशास्त्रियों के अनुसार खनिज यानी कि मिनरल प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाला कार्बनिक ठोस है, जिसकी संरचना रवाकृत होती है। इसके लिए क्या आंसर टिक करेंगे? ऑप्शन नंबर बी कैसा होता है? अकार्बनिक या ठोस होता है। बी सही जवाब हो जाएगा। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
वर्ष 1945 में नागासाकी यानी कि जापान में गिराए गए बमों में कौन सा विस्फोटक प्रयुक्त किया गया था? 2015 का सवाल है, पहले समझिए। डेट आपको ध्यान रख लेना है 9 अगस्त 1945 को। फैटमैन नामक नागासाकी जापान पर गिराया गया था। इसमें प्लूटोनियम का प्रयोग किया गया था। सवाल पूछा ना किसका, प्लूटोनियम का यूज किया गया था, विस्फोटक के रूप में यूज हुआ था। वहीं दूसरी ओर हिरोशिमा पर जो गिराया गया था उसका नाम था लिटिल बॉय। और ये आपको पता है ना, एक हुआ था 6 अगस्त को, एक गिराया गया था 9 अगस्त को। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर क्या टिक करना था, सी सही जवाब। एक ही प्रकार के परमाणु निम्न में से किसमें मिलता है? तो आपको ध्यान रखना है ऑप्शन नंबर सी, प्राकृतिक तत्व में मिलते हैं। सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? तो यहाँ पे समझिए, पहले कह रहे हैं दिए गए विकल्पों में सर्वाधिक क्रियाशील धातु अगर पूछेगा तो आपको पोटेशियम बताना होता है। क्रियाशीलता के आधार पर दी गई धातुओं का क्रम क्या होता है? सबसे पहले पोटेशियम, फिर सोडियम, फिर कैल्शियम, फिर आपको आयरन ध्यान रख लेना है। इसके लिए आपको ऑप्शन नंबर डी, सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी होती है? राइट आंसर डी है पोटेशियम। वनस्पति तेल में वनस, वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? ए राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन सही जवाब। 2016 का यह सवाल है। वनस्पति तेल से वनस्पति घी हाइड्रोजनीकरण की प्रक्रिया के द्वारा बनाया जाता है। निकेल उत्प्रेरक की उपस्थिति में वनस्पति तेलों के साथ हाइड्रोजन वसा बनाती है। यह क्रिया तेलों का हाइड्रोजनीकरण कहलाती है। नंबर 32, आयोडीकृत लवण में रहता है। ऑप्शन नंबर डी सही जवाब, पोटेशियम आयोडाइड रहता है। पोटेशियम आयोडाइड की संरचना एवं भौतिक गुणों में खाद्य लवण के समान है। व्यापारिक स्तर पर आयोडीकृत लवण बनाने में सामान्यतः इसी का प्रयोग किया जाता है। इसके अतिरिक्त पोटेशियम आयोडेट, सोडियम आयोडेट एवं सोडियम आयोडाइड का भी प्रयोग आयोडो आयोडीनीकृत लवण बनाने में किया जाता है। खाने का नमक यानी कि NaCl किसका बनता है? यहाँ पे भी मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से बनता है खाने का नमक। देखिए, प्रबल अम्ल एवं प्रबल क्षार के मध्य अभिक्रिया से निर्मित नमक लवण को उदासीन कहते हैं। इसे NaCl KNO3 के नाम से जाना जाता है। सभी जैव यौगिक का अनिवार्य मूल तत्व क्या है? सी राइट आंसर कार्बन है। संसार के सभी जैव पदार्थों पदार्थ जिसमें कि कार्बनिक यौगिक से जो बने होते हैं, संसार के सभी जैविक जैव पदार्थ कार्बनिक यौगिक से बने होते हैं। ध्यान रखें, कार्बनिक यौगिक में कार्बन अनिवार्यतः पाया जाता है।
ऑक्सीजन अनुपस्थित होती है किसमें? 2019 का सवाल है, ए राइट आंसर हो जाएगा केरोसिन में। कह रहे प्रश्नगत विकल्प में केरोसिन में ऑक्सीजन अनुपस्थित होती है, ठीक है, अनुपस्थित पूछा था, ध्यान रखिएगा। रासायनिक रूप से केरोसिन यानी कि मिट्टी का तेल जिसे कहते हो, हाइड्रोकार्बन का एक मिश्रण है। ध्यान रखें, हाइड्रोकार्बन केवल कार्बन तथा हाइड्रोजन के यौगिक होते हैं। सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? सिगरेट लाइटर में ए सही जवाब हो जाएगा, ब्यूटेन रहती है। ब्यूटेन एक ज्वलनशील हाइड्रोकार्बन है जिसका आणविक सूत्र सी फोर एच टेन होता है। इसका उपयोग सिगरेट लाइटरों में किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा तरलीकृत पेट्रोलियम गैस का प्रमुख घटक है? सवाल देख ले कब का है, 2022 का है। देखिए एलपीजी के मुख्य घटक ब्यूटेन और प्रोपेन आप जानते हो। इसमें अन्य हाइड्रोकार्बन यथा कह रहा है कि इथेल भी अल्प मात्रा में हो सकते हैं, इसीलिए आपको ऑप्शन नंबर क्या कहना था यहाँ पर, ई सही जवाब था, एक से अधिक सही जवाब है। प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? ए राइट आंसर, प्राकृतिक रबर होता है आइसोप्रीन का बहुलक। बहुलीकरण वह अभिक्रिया है जिसमें एक ही प्रकार से प्रकार के एक से अधिक अणु आपस में जुड़कर कोई अधिक अणुभार वाला बड़ा अणु बनाते हैं। बहुलीकरण में भाग लेने वाले अणुओं को एकलक एवं उत्पाद को बहुलक कहा जाता है। आइसोप्रीन का बहुलक प्राकृतिक रबर है। आइसोप्रीन एक कार्बनिक पदार्थ है जिसका सूत्र यहाँ पर आप देख लें। टेफ्लॉन निम्नलिखित में से किस एकलक का बहुलक है? यह सवाल 2016 में आया था। ए टेट्राफ्लोरोएथिलीन का होता है। पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन को आमतौर पर टेफ्लॉन के नाम से जाना जाता है। पीटीईई एक ठोस फ्लोरोकार्बन है। इसका घनत्व दिया हुआ है इतना होता है, इसका गलनांक इतना पर होता है। यह विशेषता विशेषता बर्तनों पर न चिपकने वाली सतह के रूप में प्रयुक्त होता है। बैकेलाइट निम्नलिखित के संघनन से बनता है। फिनॉल तथा फॉर्मेल्डिहाइड, बी सही जवाब। बैकेलाइट एक आरंभिक प्लास्टिक है। इसका रासायनिक नाम पॉली, देखिए कितना छोटा सा नाम है ना इसका, पॉलीऑक्सी बेंजा बेंजाइल आपको ध्यान रखना है, मैथिलीन ग्लाइको लेनहाइड्राइड होता है। ध्यान रखें क्या नाम है इसका, रासायनिक नाम बैकेलाइट का, पॉलीऑक्सी बेंजाइल मैथिलीन ग्लाइकोलेनहाइड्राइड होता है। यह थर्मोसेटिंग फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन होता है जो फिनॉल और फॉर्मेल्डिहाइड के संघनन प्रतिक्रिया के फलस्वरूप बनता है। इसकी खोज वर्ष 1907 से 1909 के मध्य में बेल्जियम के रसायन रसायनज्ञ जो थे, यानी कि नाम था लियो बैकेलेंड, इनके द्वारा ही खोज इसकी की गई थी। ट्राइग्लिसराइड क्या है बताएं? ऑप्शन सी राइट आंसर वसा। देखिए ट्राइग्लिसराइड शरीर में पाए जाने वाला वसा यानी कि फैट का एक प्रकार है। हमारा शरीर भोजन से प्राप्त अप्रयुक्त ऊर्जा को ट्राइग्लिसराइड में परिवर्तित कर देता है। ट्राइग्लिसराइड वसा कोशिकाओं में सिंचित होता है। ग्रेफाइट और हीरे के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? देखिए ग्रेफाइट और हीरा दोनों ही कार्बन के अपरूप हैं जिनकी क्रिस्टलीय संरचना अलग-अलग होती है। हीरा जहां प्राकृतिक रूप से प्राप्त सर्वाधिक कठोर पदार्थ है, वहीं ग्रेफाइट कम कठोर होता है। ग्रेफाइट की विद्युत चालकता हीरे से अधिक होती है। ग्रेफाइट और हीरे दोनों के कार्बन सहसंयोजी सहसंयोजी बंधनों से बंधे होने के कारण उनके रासायनिक गुण समान होते हैं और वे एक समान रासायनिक प्रक्रिया से गुजर सकते हैं। इसीलिए ऑप्शन नंबर डी, वे एक समान रासायनिक प्रतिक्रिया से गुजर सकते हैं। और यह जो सवाल है 2022 के bpsc में पूछा गया था। पुलिस द्वारा नशे में गाड़ी चलाने वाले के सांस की जांच के लिए फिल्टर पेपर पर क्या प्रयोग किया जाता है, क्या रहता है? तो option A potassium dichromate sulphuric अम्ल रहता है। घरेलू ईंधन के रूप में प्रयुक्त एलपीजी में मुख्यतः क्या होती है? अभी आपने तो थोड़ी देर पहले भी देखा था, है ना, ये आपका सही जवाब हो जाएगा। कुछ देर पहले भी इसके बारे में अच्छे से पढ़े थे। ग्रीन हाउस गैस में मुख्य घटक होता है किसका? कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, ओजोन। देखिए ग्रीन हाउस गैस वे गैस है जो पृथ्वी, वातावरण तथा बादलों द्वारा उत्सर्जित ऊष्मीय अवरक्त किरणों को अवशोषित एवं उत्सर्जित करती है। इनमें प्रमुख है कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प, नाइट्रस ऑक्साइड, मीथेन और ओजोन। इसीलिए ऑप्शन ई टिक करना है। ग्रीन हाउस गैस में मुख्य घटक होता है किसका? अभी फिर आपने देखा था, पेट्रोल तथा डीजल के अधूरे जलने से उत्पन्न होती है। ऑप्शन नंबर Carbon monoxide. ऑक्सीजन की कमी के कारण इंजन में पेट्रोल या डीजल का पूर्ण दहन नहीं हो पाता है। इससे मुख्यतः कार्बन मोनोऑक्साइड उत्पन्न और निर्गत होता है। साबुन ग्रीज को हटाता है, किस तरीके से? तो पायसीकरण के द्वारा हटाता है। सामान्यतः ध्यान रखें, पायसीकारक सामान्यतः ध्रुवीय समूहों युक्त लंबी श्रृंखला वाले यौगिक होते हैं। उदाहरण के लिए साबुन, साबुन के अणु में दो भाग होते हैं। पहला लंबी हाइड्रोकार्बन शाखा जो कि वसा में घुलनशील होता है और दूसरा होता है जल में विलय ध्रुवीय भाग। पायसीकरण के दौरान साबुन का अध्रुवीय एल्किल समूह तेल या ग्रीज का घोल लेता है तथा ध्रुवीय समूह जो है जल में घुल जाता है। जब इसे ठीक प्रकार से रगड़ा जाता है तो ग्रीज छोटी-छोटी बूंदों के रूप में जल में निलंबित होती है और ये जल के बहाव के बहाव में सरलता से क्या होता है, बह जाती है। सूची एक को सूची दूसरे के साथ मैच करिए, कौन सा सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पे मैच किया हुआ है, देख लें अच्छे से, याद कर लें। निम्नलिखित में से किसकी मात्रा अम्ल वर्षा में सबसे अधिक होती है? एच टू एस ओ फोर का होता है, सही जवाब हो जाएगा। वातावरणीय प्रदूषक प्रदूषण औद्योगिक निस्सृतों एवं प्रकृति में होने वाली विभिन्न क्रियाओं के फलस्वरूप उत्पन्न सल्फर डाइऑक्साइड तथा नाइट्रस ऑक्साइड गैस वायुमंडल में पहुंचकर ऑक्सीजन और बादल के जल के साथ रासायनिक अभिक्रिया कर क्रमशः सल्फ्यूरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल बनाकर पृथ्वी पर गिरती है। इसे अम्ल वर्षा या अम्लीय वर्षा कहते हैं। अम्ल वर्षा में सामान्यतः सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four की मात्रा सर्वाधिक लगभग सत्तर परसेंट होती है। अम्ल वर्षा क्या होती है? 2005 का यह सवाल है, यहाँ पे आपको ऑप्शन नहीं दिया हुआ था। शुष्क बर्फ क्या है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है शुष्क बर्फ। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड बर्फ के समान दिखती है, अतः इसे शुष्क बर्फ कहा जाता है। शुष्क बर्फ बिना द्रव रूप में बदले ऊर्ध्वपातित होकर कार्बन डाइऑक्साइड में बदल जाती है। निम्नलिखित में से किसे शुष्क बर्फ कहते हैं? तो आपने देखा ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, सी सही जवाब है। शुष्क बर्फ क्या है? ऑप्शन नंबर बी फिर से हो जाएगा, 2004 में पूछा गया था। चूने का पानी किसके द्वारा दूधिया हो जाता है? तो सी ओ टू के द्वारा हो जाएगा, बी सही जवाब, 2020 का यह सवाल है। चूने का पानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के तनु जलीय विलयन का सामान्य नाम है। जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस को चूने के पानी में प्रवाहित करते हैं तो चूने का पानी कैसा होता है? दुधिया हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा सीमेंट का मुख्य घटक है? 2022 का यह सवाल है। देखिए, सीमेंट के निर्माण में प्रयुक्त होने वाले मुख्य घटक चूना पत्थर तथा सिलिका मिट्टी होती है। चूना पत्थर और सिलिका मिट्टी को एक साथ गर्म करने पर उसकी अभिक्रिया के फलस्वरूप सीमेंट क्लिंकर का निर्माण होता है। इस क्लिंकर में दो से तीन परसेंट जिप्सम को मिश्रित करने पर सीमेंट का निर्माण हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 57, एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघटय होता है। ऑप्शन बी सल्फ्यूरिक अम्ल। अच्छे से आप जानते ही हैं इसके बारे में, अगर चाहें तो यहाँ पे एक बार पढ़ सकते हैं। निम्नलिखित में से किसमें कार्बन नहीं है? तो देखिए, हीरा, ग्रेफाइट और कोयला तीनों कार्बन के अपरूप होते हैं। उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे का यह सवाल है। ऑप्शन नंबर ई हुआ नहीं करता था, इसलिए यहाँ पे डी कोई नहीं। निम्न में सबसे सख्त कौन सा है? ए राइट आंसर हीरा सबसे सख्त होता है। निम्न पदार्थों में से कौन सा पदार्थ खाने की वस्तुओं के परिरक्षण में प्रयोग किया जाता है? सोडियम बेंजोएट का ऑप्शन सी राइट आंसर। पारद धातु मिश्रण किसका किसका है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपको देखिए, पारद धातु मिश्रण पूछेगा, पार पारदयुक्त मिश्र धातु होती है, तो यहाँ पे ज़्यादा एक्सप्लेनेशन दिया नहीं है। ऑप्शन नंबर सी सही जवाब है। नंबर 62, खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाली गैस मुख्यतः कौन सी होती है? देखिए, खाना बनाने में मुख्यतः मीथेन गैस का उपयोग किया जाता है। इसे गोबर, कूड़ा कचरा आदि से प्राप्त किया जाता है। ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे क्या टिक करेंगे? सी राइट आंसर हो जाएगा methane. Next question number 63, निम्न धातुओं में से कौन सामान्य ताप पर द्रव है? बी राइट आंसर पारा हो जाएगा। पारा सामान्य ताप पर द्रव होता है। इसका प्रयोग थर्मामीटर में ताप मापने के लिए किया जाता है। ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया को कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर, ऊर्ध्वपातन कहा जाता है। ठोस कपूर से वाष्प बनाने की प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं। ऊर्ध्वपातन वह प्रक्रिया है जिसमें ठोस कार्बन गर्म करने पर सीधा गैसीय अवस्था में रूपांतरित हो जाता है और जो ठंडा होने पर पुनः प्रारंभिक ठोस अवस्था में आ जाता है।
पीतल के बर्तनों को कलई करते समय गर्म बर्तन की सफाई के लिए प्रयोग किए जाने वाले अमोनियम क्लोराइड चूर्ण से निकलने वाला धुआं कौन सा होता है? अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक हाइड्रोक्लोरिक एसिड का रहता है। पीतल के बर्तन पर कलई करते समय गर्म बर्तन की सफाई के लिए प्रयोग किए जाने वाला अमोनियम क्लोराइड चूर्ण से निकलने वाला धुआं अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल रहता है। नींबू खट्टा होता है किसके वजह से? आप अच्छे से जानते हैं, साइट्रिक अम्ल की वजह से होता है। नींबू में साइट्रिक अम्ल पाया जाता है जिसके कारण यह खट्टा हो जाता है। वाहनों से निकलने वाली गैस कौन सी होती है? यहाँ पे स्टार मार्क क्यों दिया गया है? क्योंकि देखिए ऑप्शन ई होना था इसका। वाहन में मुख्य वाहन से मुख्यतः carbon dioxide, carbon monoxide, nitrogen के ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड एवं हाइड्रोकार्बन उत्सर्जित होते हैं। अतः इस प्रश्न के उत्तर के रूप में एक से अधिक विकल्प सही होंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ई है नहीं, बट अभी के टाइम में पूछेगा, ई आपको बताना होगा। स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती है कार्बन की मात्रा, ए सही जवाब। इस्पात के साथ उचित मात्रा में मिश्रक मिलाकर उसे आवश्यक कठोरता, तन्यता और सुघटता प्रदान की जाती है। लोहे में जितना अधिक कार्बन मिलाते हैं इस्पात उतना ही कठोर बनता जाता है। कठोरता बढ़ाने के लिए उसके साथ कहीं उसकी भंगुरता भी बढ़ानी होती है। नंबर 69, किस खनिज से रेडियम प्राप्त किया जाता है? तो pitch blade option number B सही जवाब हो जाएगा। पिच ब्लेड से रेडियम प्राप्त किया जाता है। पिच ब्लेड रेडियम का अयस्क है, लेकिन पिच ब्लेड में रेडियम का अनुपात अत्यधिक कम होता है। क्यूरिक दंपति ने रेडियम प्राप्ति के लिए पिच ब्लेड का ही शोधन किया था। तैरने तैरने के तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है। देखिए समझिए, पहले कह रहे हैं ना, तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है क्योंकि तालाब के जल शुद्धिकरण में सी एल टू का प्रयोग किया जाता है और क्लोरीन की अधिकता के कारण शरीर की त्वचा क्या होती है, जल जाती है। इसलिए आपको ऑप्शन नंबर बी ध्यान रखना है। हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? तो हाइड्रोजन को जलाने से जल का निर्माण होता है। ऑप्शन नंबर आपका डी पानी, ये आपका सही जवाब हो जाएगा। सोने को घोला जा सकता है। यहाँ पे ऑप्शन देखिए क्या हुआ ना, सोने को एक्वारेजिया में घोला जा सकता है। एक्वारेजिया सांद्र नाइट्रिक और हाइड्रो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का आयतन की दृष्टि से एक अनुपात तीन का मिश्रण रहता है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन में कह रहा है विकल्प एक भी सही नहीं होगा। हाइड्रोफ्लोरिक एसिड कांच की बोतल में नहीं रखा जाता है क्योंकि यह अभिक्रिया करता है, यह अभिक्रिया करता है ऑप्शन नंबर डी कांच की सिलिकॉन ऑक्साइड डाइऑक्साइड से ये देखिए, हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल कांच में नहीं रखा जाता है। एच टू एफ अत्यधिक क्रियाशील यौगिक है। यह कांच की सिलिकॉन डाइऑक्साइड से प्रतिक्रिया कर लेता है, जिससे बोतल में विस्फोट हो जाता है। वायु में थोड़ी देर रखने पर किसी धातु के ऊपर हरे रंग के बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है। वह धातु है, वह धातु है ऑप्शन नंबर ए सही जवाब, तांबा। वायु में थोड़ी देर तक रखने के बाद तांबा धातु के ऊपर हरे रंग के बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है। वस्तुतः यह वायु में तांबे के ऑक्सीकरण का परिणाम है। इसे पटिना भी कहते हैं। विस्फोटक नाइट्रोग्लिसरीन है एक, ऑप्शन नंबर डी क्या होता है? एस्टर है। नाइट्रोग्लिसरीन एक एस्टर है जिसका उपयोग विस्फोटक की तरह किया जाता है। घरेलू एलपीजी सिलेंडरों में दाब मापक नहीं प्रदान किए जाते हैं क्योंकि क्योंकि ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि ये एलपीजी द्वारा चोक हो जाते हैं। देखिए, एलपीजी में अत्यधिक दाब पर संपीड़ित कर गैस को द्रवीकृत किया जाता है। इसमें दाब मापक लगाने से दाब मापक के चोक को हो जाने की संभावना होती है, अतः दाब मापक नहीं लगाया जाता है। निम्नलिखित में से किस खनिज द्वारा लोहा प्राप्त किया जाता है? ऑप्शन नंबर डी हेमेटाइट के द्वारा, थोड़ी देर पहले आपने देखा भी था। विरंजक चूर्ण के लिए कौन सा कथन असत्य है? देखिए, सबसे पहले तनु अम्ल की प्रतिक्रिया से क्लोरीन निष्कासित करता है, यह सही है। यह ऑक्सीकारक है, सही है। हल्के पीले रंग का चूर्ण है, सही है। जल में अधिक विलय होता है, कह रहा है कि यह आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा, ये इसीलिए सही जवाब है। नंबर 79, जस्ते से एक आयतन भाग को दो आयतन भाग तांबा से मिलाने पर पीतल बनता है। पीतल का घनत्व है ऑप्शन नंबर बी तिरासी सौ किलोग्राम बाई मीटर क्यूब आपका सही जवाब हो जाएगा। जस्ते से एक बर्तन पर विद्युत लेपन की विधि में ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बर्तन को ऋण ध्रुव और शुद्ध जस्ते को धन ध्रुव बनाया जाता है, सी सही जवाब है। जस्ते के बर्तन पर विद्युत लेपन की विधि में जस्ता दो इलेक्ट्रॉनों का त्याग कर धनायन बन जाता है और बर्तन इलेक्ट्रॉन का त्याग कर ऋणात्मक हो जाता है। इससे जस्ता धन ध्रुव और बर्तन ऋण ध्रुव के रूप में परिणत हो जाता है, सही जवाब हो जाएगा। Next question number 81, stainless steel एक मिश्र धातु है, किसका होता है? तो यहाँ पे आप देखिए 2017 का सवाल है। स्टेनलेस स्टील जिसमें कि धब्बा नहीं होता है, यह एक लोहा होता है, एक मिश्र धातु है जिसके संघटक में आयरन रहता है, क्रोमियम रहता है, मैग्नीज रहता है, कार्बन रहता है। इसमें सिलिकॉन बस नहीं पाया जाता है, जबकि अल्प मात्रा में निकेल भी रह ही जाता है, इसमें मतलब मिलाया जाता है। स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब हो जाएगा। ये ऑप्शन नंबर सी दिए गए विकल्प के निकटतम उत्तर सी होगा।
बताइए कि निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? ऋणात्मक आवेश पूछेगा, बीटा किरण में होता है, सी सही जवाब। रेडियो एक्टिव पदार्थ से अल्फा बीटा गामा किरणें निकलती है। अल्फा धनावेशित, बीटा ऋणावेशित तथा गामा उदासीन किरण होती है। निम्नलिखित में से कौन सा इलेक्ट्रॉनिक संरूपण धातु तत्वों के लिए होता है? आपको यहाँ पर डी ध्यान रखना है, दो आठ आठ दो आपका राइट आंसर हो जाएगा। सी ओ समूह का आबंध क्रम क्या है? यहाँ पे आपको डी ध्यान रख लेना है, तीन होता है। देखिए आबंध क्रम यानी कि बॉन्ड जो ऑर्डर होता है ना, एक संख्या है जो हमें यह बताती है कि अणु या समूह बनाने वाले दो परमाणुओं के मध्य में उपस्थित बंधन कितना मजबूत है। आबंध क्रम का अधिक होना अधिक मजबूती तथा कम होना कम मजबूती को दिखाता है। सी ओ समूह का आबंध क्रम पूछेगा तो आपको तीन बताना है। जिस तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन हो, उस तत्व के द्रव्यमान संख्या क्या होगी? ऑप्शन नंबर बी सही जवाब हो जाएगा, चार होगी। सल्फर हेक्साफ्लोराइड अणु का आकार कौन सा है? Option number B right answer, अष्टफलीय होता है। एक तत्व की, एक तत्व जो कि X की बाह्यतम कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन है, हाइड्रोजन के साथ इसके यौगिक का कौन सा सूत्र होगा? यहाँ पे आपको option number D X H four सही जवाब हो जाएगा। देखिए जिस तत्व के बाह्यतम कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, अस्थायित्व प्राप्त करने के लिए चार इलेक्ट्रॉन की सहायता से सहसंयोजी बंध बनाएगा। हाइड्रोजन के बाह्यतम कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन होता है, अस्थायित्व प्राप्त करने के लिए एक और इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होती है। अतः बाह्यतम कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन वाले तत्व के साथ चार हाइड्रोजन प्रतिक्रिया करेंगे। इस प्रकार एक्स एच फोर का यह निर्माण कर लेगा। बेंजीन में सिग्मा और पाई बंध की संख्या होती है बारह और तीन सही जवाब है। बेंजीन एक हाइड्रोकार्बन है जिसका सूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स। इसमें छः कार्बन परमाणु और छः हाइड्रोजन परमाणु होते हैं। प्रत्येक कार्बन परमाणु एक बंध से हाइड्रोजन से और दो से अन्य निकटवर्ती कार्बन परमाणुओं से संबंध रखता है। कार्बन का चौथा बंध युग्म बंध के रूप में उपस्थित माना जाता है। इसमें बारह सिग्मा एवं तीन पाई बंध होते हैं। भारी पानी वह पानी होता है, ऑप्शन नंबर सी, जिसमें हाइड्रोजन का स्थान आइसोटोप ले लेता है। हाइड्रोजन में समस्थानिक ड्यूटेरियम होता है। यदि जल का निर्माण एच टू से ना होकर के ड्यूटेरियम से हो तो उस पानी को भारी पानी कहेंगे। इसका रासायनिक सूत्र अगर पूछेगा तो आपको डी टू ओ बताना होता है। किसी परमाणु नाभिक का आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें जिसमें ऑप्शन आपका बी सही जवाब दिख रहा है, जिसमें प्रोटॉनों की संख्या वही होती है परंतु न्यूट्रॉन की संख्या अलग-अलग होती है।
वे परमाणु जो द्रव्यमान संख्या में असमान होते हैं परंतु नाभिक पर समान वैद्युत आवेश में समान होते हैं, इन्हें समस्थानिक यानी कि आइसोटोप कहा जाता है। दूध है उदाहरण किसका? तो आप देख लिया ऑप्शन नंबर आपका बी और सी है, क्योंकि देखिए कोलायड एक विषमांगी मिश्रण है, इसमें मिश्रण के कण बहुत सूक्ष्म होते हैं। कोलायड के कई रूप या प्रकार होते हैं, जैसे एरोसोल, इमल्सन, जेल, ये सारे होते हैं। दूध फेस क्रीम इमल्सन का उदाहरण है। इस प्रकार दूध इमल्सन है जो एक कोलाइड विलयन होता है। अतः इस प्रकार बी और सी कह रहे हैं दोनों सही है। उपयुक्त विकल्प के अनुसार छात्र मतलब अगर एक रहे तो इमल्सन का आप यूज कर सकते हैं, मतलब टिक कर सकते हैं। बी और सी वैसे आपका यहाँ पे दोनों सही है। अल्कोहलिक खमीर का आखिरी उत्पाद क्या है? C right answer ethyl alcohol हो जाएगा। ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल में किस एंजाइम के द्वारा बदल दिया जाता है? ऑप्शन नंबर सी सही जवाब, लाइमेज के द्वारा। शक्कर के किण्वन से क्या बनता है? अच्छा, एक्सप्लेनेशन दिया जा चुका है। तो ऑप्शन ए इथाइल अल्कोहल सही जवाब है। ग्लूकोज का सूत्र क्या है? ग्लूकोज का होता है C six H twelve O six. Urea में उपस्थित होने वाले तत्व कौन से हैं? सी एच एन ओ होता है यूज। यू देखिए ये 2020 का सवाल है। यूरिया एक कार्बनिक यौगिक है जिसका रासायनिक सूत्र होता है C O N H two power आपका टू हो जाएगा। यूरिया में लगभग छियालीस दशमलव छः सात प्रतिशत नाइट्रोजन एमाइड के रूप में उपस्थित होता है। कार्बनिक रसायन के क्षेत्र में इसे कार्बामाइड भी कहा जाता है। अपमार्जक क्या है? अपमार्जक होता है ऑप्शन नंबर डी शोधन अभिकर्ता। सफाई कार्य के लिए प्रयुक्त किए जाने वाला जो पदार्थ है साबुन और अपमार्जक कहलाता है। वास्तव में हम जिस साबुन का उपयोग वर्षों से कर रहे हैं वह अपमार्जक के ही श्रेणी में आता है। निम्न में से कौन सा पदार्थ साबुन बनाने में प्रयुक्त होता है? ए सही जवाब वनस्पति तेल हो जाएगा राइट आंसर। जब किसी तेल अथवा वसा को सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन के साथ विवेचित करते हैं तो तेल अथवा वसा संगत एसिड सोडियम लवण एवं ग्लिसरॉल में प्रयुक्त हो जाते हैं। इस अभिक्रिया को साबुनीकरण कहते हैं। पीतल में कौन सी धातुएं हैं? तांबा और जस्ता हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही जवाब। तीसरे और चौथे समूह के ऑक्साइड का सामान्य गुणधर्म क्या है? तो ये हो जाएगा आपका ए बेसिक और एसिडिक सही जवाब।
तीसरे चौथे समूह के ऑक्साइड एवं ऑक्साइड का जो सामान्य गुणधर्म है ये बेसिक और एसिडिक होता है। रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करता है क्या? तो अल्फा बीटा गामा तीनों किरण करता है, तो आपको यहाँ पे डी सही कर देना है। रेडियोधर्मी पदार्थ से अल्फा बीटा और गामा किरणें उत्सर्जित होती है। ये किरणें क्रमशः धनावेशित, ऋणावेशित और उदासीन होती है। एक धनावेशित हो गया, दूसरा ऋणावेशित और तीसरा उदासीन रहता है। हवा में जिस गैस की मात्रा सबसे अधिक है वह कौन सी है? ऑप्शन नंबर डी दे रहा है नाइट्रोजन, क्योंकि अठहत्तर परसेंट होता है। वायु है एक क्या है? वायु एक मिश्रण होता है, इसे आप याद कर लेंगे। मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रसायन कौन सी है? ए राइट आंसर हो जाएगा एलिथ्रिन सही जवाब है। एलिथ्रिन नामक यौगिक मच्छर भगाने वाले दवाओं में सक्रिय रसायन होता है। जल की अस्थायी कठोरता का जो रीजन है वो क्या है? देखिए, कठोर पानी वह है जो अपमार्जक यानी साबुन लगाने पर झाग सहजता से उत्पन्न नहीं करता है। इसका मुख्य कारण हो जाएगा क्या होगा? कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट आपका सही जवाब है। इसके लिए ऑप्शन नंबर बी कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट सही जवाब है। हास्य गैस क्या होता है? ऑप्शन नंबर डी सही जवाब नाइट्रस ऑक्साइड हो जाएगा। नाइट्रस ऑक्साइड हास्य गैस है, इसके सूंघने पर हंसी आती है। डॉक्टर इसका प्रयोग एनेस्थीसिया के रूप में भी करते हैं। निम्नलिखित में से किसे हंसाने वाली गैस कहा जाता है? ऑप्शन बी 2019 में सवाल पूछा गया था, रिपीट किया गया था। यह लास्ट सवाल है। सूची एक को सूची दूसरे के साथ मैच करिए, तो मैच क्या करना है इसे आप देख लीजिए, यहाँ पे आप याद कर लीजिए। त्वचा कैंसर, पराबैंगनी किरण, ध्वनि प्रदूषण, डेसिबल, वैश्विक तापमान के लिए आपको कार्बन डाइऑक्साइड, ओजोन क्षेत्र के लिए क्लोरोफ्लोरो कार्बन टिक करना है। इस वाले सेट में जो अभी आपने क्वेश्चंस देखा, टोटल 109 सवाल दिया गया था आपके Chemistry से। आशा करता हूं कि आपके आगे आने वाले bpsc के लिए काफ़ी हद तक आपको ये हेल्प करेगा। प्रीवियस ईयर सारे क्वेश्चंस को आपने देख लिया, पैटर्न को आपने पकड़ लिया। क्लास कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस तरह का और भी क्लास यानी कि ghatna chakra का और भी ढेर सारा क्लास और भी ढेर सारा प्रैक्टिस सेट आपके लिए अवेलेबल है, तो आप लोग उसे भी ज़रूर देख लें।